हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel N K pharmacy knowledge में, जहां आप पाते हैं दवाइयों से संबंधित अच्छी और संपूर्ण जानकारी। पाइल्स, जिसे हम हिंदी में मसा या बवासीर कहते हैं, ये गुदा द्वार से जुड़ी हुई एक बीमारी है जिसमें कई प्रकार की अलग अलग एलोपैथिक तथा आयुर्वेदिक क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। आज के इस MedicineReview की वीडियो में हम उनमें से ही एक आयुर्वेदिक क्रीम के बारे में जानेंगे, जिसे आप और हम pilex forte cream के नाम से जानते हैं। और आज के वीडियो में हम जानेंगे pilex forte cream क्या है, इसका कंपोजिशन क्या है, साथ ही इसे pilex के ट्रीटमेंट में प्रयोग लिया ही जाता है। इसके अलावा किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है, इसका प्रयोग लेने का सही तरीका क्या है और कितने रुपए में यह क्रीम आपको मिल जाती है, साथ ही इसके साइड इफ़ेक्ट, इन सभी बातों को जानने के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। साथ ही चैनल पर नए हैं, पहली बार दोस्तों ये वीडियो देख रहे हैं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कर लें, जिससे कि इन फ्यूचर आने वाले सभी दवाइयों के नए नए वीडियो आपको मिलते रहें। Pilex forte cream Himalaya company का एक प्रोडक्ट है जो दो अलग अलग नाम से अवेलेबल है, जिसमें आपको पहला जो पहली क्रीम होती है वो pilex cream नाम से मार्केट में अवेलेबल होती है और दूसरी क्रीम का नाम आप जो मेरे पास ये देख रहे हैं pilex forte cream के नाम से ये आपको मिल जाती है। तो दोस्तों हम जानेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में, इनमें कितने प्रकार की आयुर्वेदिक औषधियाँ मिलाई जाती हैं। तो दोस्तों इसमें लगभग छः से सात प्रकार की अलग अलग दवाएं मिलाई जाती हैं, जिसमें एक्सट्रैक्ट्स तथा पाउडर दोनों ही मौजूद होते हैं। लेकिन मुख्य रूप से कुछ औषधियाँ हैं जैसे कि लज्जू, भृंगराज और भी कई औषधि इसमें डाली गई हैं, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि ईच वन ग्राम कंटेंट्स के लिए इसमें लज्जू, भृंगराज, निर्गुंडी, झेंडू, ये कुछ आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं जिनकी मदद से इस क्रीम को बनाया गया है। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि कुछ ब्रांड के साथ फोर्ट तथा डीएस लिखा होता है, जिसका मतलब होता है उसमें डबल स्ट्रेंथ उस दवा की मिलाई गई है। इसी कारण से ये दो नाम लिखे जाते हैं, जैसे कि pilex cream और pilex forte cream. तो इस तरह से दोस्तों जब भी किसी प्रोडक्ट पर, किसी टैबलेट या किसी ऑइंटमेंट पर फोर्ट या डीएस मेंशन किया होता है, लिखा होता है, तो हमें समझ जाना है कि उसमें उसके प्लेन वाले की डबल स्ट्रेंथ मिलाई गई है। जी हाँ गाइस, चलिए आगे वीडियो में बात करते हैं कुछ और जानकारी की। साथ ही ये जो सभी इंग्रेडिएंट्स औषधियाँ हैं, ये एनाल्जेसिक, एंटीमाइक्रोबियल, लोकल एनेस्थेटिक इस तरह का कार्य करती हैं। तो जो पाइल्स है उसको ठीक करने का कार्य करती हैं। अब अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो Pilex forte cream thirty gram packing में ये आपको ईजिली एटी फाइव रुपीज़ में आपके एरिया में मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसको आप पिचासी रुपये में अपने नज़दीकी किसी भी फार्मेसी स्टोर से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों अब हम इस क्रीम के यूजेस को जान लेते हैं, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, pilex इसका नाम है, तो pilex को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, जिसे हम मस्सा तथा बवासीर भी कहते हैं।
यह एक गुदा द्वार पर होने वाली बहुत ही गंभीर बीमारी है जिसे एनएल भी कहते हैं। ऐसी कंडीशन में गुदा द्वार पर सूजन आ जाना, साथ ही मल का त्याग करते समय दर्द होना, जलन होना, खून आना, इसके अलावा वहाँ खुजली भी हो सकती है। इस तरह की समस्याएं होती हैं तो इस तरह की समस्याओं को ही पाइल्स कहते हैं। पाइल्स को ठीक करने के लिए ये pilex forte cream प्रयोग की जाती है। पाइल्स के अलावा वो समस्याएं जो पाइल्स के सिमिलर ही हैं उनको ठीक करने के लिए इनका इसका प्रयोग लिया जाता है। उसमें पहली समस्या है फिशर तथा दूसरी समस्या है फिस्टुला। फिशर वह समस्या है जिसमें एनल द्वार पर जो गुदा द्वार है एनल पर क्रैक हो जाता है, क्रैक हो जाते हैं और फिस्टुला में एक ओपन कैविटी हो जाती है जिसमें कई बार पस लाइक फॉर्मेशन भी डिस्चार्ज होता रहता है। तो इन दोनों ही समस्याओं फिशर तथा फिस्टुला को ठीक करने के लिए भी इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है, पसंद भी आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों अब हम जान लेते हैं इसे कैसे यूज़ करना है जिससे कि बेहतर रिजल्ट आपको मिल सके। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इसको किस तरह से अप्लाई करना है, कैसे इसको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों जब भी आप इस क्रीम को ख़रीदेंगे तब इसके साथ में आपको एक इस तरह का एप्लीकेटर मिल जाता है। सबसे पहले इस क्रीम का जो कैप है आप इसे हटा लें। इसको हटाने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि जो इंसर्ट एप्लीकेटर है इसमें होल दिए हुए हैं। आपको ये जो सील पैक दिखाई दे रहा है इसको भी आप हटा देंगे। इसको हटाने के बाद इस पर एप्लीकेटर को जो कैप है इसको अच्छी तरह से स्क्रू टाइट कर देंगे इस तरह से। इसको स्क्रू टाइट करने के बाद तो दोस्तों इस तरह से हमने इस क्रीम का जो कैप था उसको हटा दिया और उस क्रीम के कैप को हटाकर यहाँ पर इस एप्लीकेटर को अच्छी तरह टाइट करके स्क्रू कर दिया। अब इस एप्लीकेटर को अपने गुदा द्वार में इंसर्ट करें और ट्यूब को थोड़ा सा पीछे से पुश करना है। इसको पुश करने के बाद धीरे-धीरे इसको बाहर निकालें जिससे पूरा जो एरिया है वहाँ पर ये ऑइंटमेंट अप्लाई हो जाएगी और आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। और इस तरह से इस क्रीम को सुबह तथा शाम को दोनों ही समय प्रयोग में लिया जाता है और साथ ही इसे मल त्यागने के पहले व बाद दोनों ही समय में प्रयोग में लिया जा सकता है। जैसी आपकी आवश्यकता हो उसके अनुसार ही डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं। और यदि किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा जलन तथा दर्द होता है तो मल त्यागने से पहले उसको दिया जाता है, क्योंकि लोकल एनेस्थेटिक असर करता है तो थोड़ा दर्द व जलन कम होता है। और किसी को ये समस्या ना होकर सिर्फ सूजन की समस्या है, जैसे ब्लीडिंग हो रही हो, तब मल त्यागने के बाद इसको लगाने की सलाह दी जाती है। दोस्तों अगर इसके ड्यूरेशन की बात करें तो सामान्यतः तीन से चार हफ्ते में अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और यदि इससे बेहतरीन रिजल्ट चाहते हैं तो इसके साथ में pilex जो इसकी टैबलेट आती है वह भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर हम pilex का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहे हैं, जो इसका अच्छा ट्रीटमेंट है इस उसके बारे में आपको सिर्फ बता रहे हैं। और बेहतर रिजल्ट पाने के लिए अपने नज़दीकी किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर से मिलें, जिससे कि ये pilex forte cream तथा टैबलेट हैं, इसके साथ में आपकी आवश्यकता के अनुसार कुछ मेडिसिन और दी जा सकें, जिससे जल्दी से जल्दी आप पाइल्स, फिशर तथा फिस्टुला से आप छुटकारा पा सकें। हालांकि ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट हैं, इसका ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है। फिर भी यदि किसी व्यक्ति को साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो उसमें व्यक्ति को इरिटेशन हो सकता है। और जिन चीज़ों को रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया, जैसे दर्द को, खुजली, जलन, तो वो बढ़ सकती हैं। अगर ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट आपको मिले तो इस क्रीम का प्रयोग बंद करें और डॉक्टर से मिलें, जिससे कोई दूसरी दवा आपको दी जा सके। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी pilex forte cream के बारे में। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इसी तरह की नई दवाई की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।